Gyanvapi पर मुस्लिम पक्ष की अर्जी खारिज, हिंदू पक्ष के हक में आया फैसला। क्या है फैसले के मायने?
जो मुस्लिम पक्ष की पिटीशन है ऑर्डर 7 रूल 11 की, वो रिजेक्ट कर दी गई है। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का आर्गुमेंट रिजेक्ट कर दिया है, वक्फ एक्ट का रिजेक्ट कर दिया है।
तो आखिरकार कोर्ट का फैसला आ ही गया। Gyanvapi मस्जिद श्रृंगार गौरी केस में आगे भी सुनवाई जारी रहेगी। यकीनन ये फैसला देश में खुशी की लहर लेकर आया, खास तौर पर हिंदू पक्ष के लिए। कोर्ट ने फैसला देते हुए क्या कहा, किस बात को लेकर ये सुनवाई थी और अब आगे सुनवाई के बाद क्या होगा, इस रिपोर्ट में आप देखेंगे तो समझ जाएंगे कि मामला कितना गंभीर है। दरअसल कोर्ट में क्या हुआ पहले वो सुनिए। कोर्ट ने यही फैसला करना था कि ये याचिका सुनने योग्य है या फिर नहीं। वहीं मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी गई, यानी कोर्ट ने माना कि फैसले की सुनवाई जारी रहेगी। आदेश 7 नियम 11 के तहत ये केस सुनने योग्य है या फिर नहीं, इस पर कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। पिछली सुनवाई में मुस्लिम पक्ष ने दलील दी थी, जिसके बाद बाकायदा जिला जज अजय कृष्ण ने 24 अगस्त को इस मामले में आदेश सुरक्षित रख लिया था और अब 12 सितंबर को ये ऐतिहासिक फैसला दिया गया है कि सुनवाई जारी रहेगी।
हमारे हिंदू भाई बहन है आज अपने घरों में घी के दीपक जलाए, शंख नगाड़े बजाए और हर हर महादेव का नारा लगाए। हर हर महादेव, बोलो श्रृंगार भोरी माता की जय। बम बम बोल रहा है काशी, बम बम बोल रहा है बाबा, रहा न कोई बाकी। कि बम बम बोल रहा है काशी, बम बम बोल रहा है काशी, बम बम बोला भैरव बाबा, रहा न कोई बाकी।
कब कब इस मामले में क्या क्या विवाद हुआ अब उसे भी समझिए। कोर्ट के आदेश पर पिछली मई में Gyanvapi परिसर का वीडियोग्राफी सर्वे कराया गया था। मुस्लिम पक्ष ने इस सर्वे को उपासना अधिनियम 1991 का उल्लंघन बताया था और तब उस वक्त सर्वे पर रोक लगाने के लिए गुजारिश वाली एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई थी, लेकिन कोर्ट ने वीडियोग्राफी सर्वे पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया था। मामले की सुनवाई जिला जज की अदालत में ट्रांसफर करने का आदेश तक दिया। अब Gyanvapi सर्वे की रिपोर्ट पिछली 19 मई को जिला अदालत में पेश की गई थी। सर्वे के दौरान हिंदू पक्ष ने Gyanvapi मस्जिद में वजू खाने में शिवलिंग मानने का दावा किया था, जबकि मुस्लिम पक्ष ने उसे फुवारा बताया था। चलिए अब आपको बताते हैं कि हिंदू पक्ष की ओर से Gyanvapi परिसर में श्रृंगार गौरी के साथ साथ दूसरे धार्मिक स्थलों पर नियमित पूजा अर्चना करने की अनुमति दिए जाने की मांग तक की थी। वहीं मुस्लिम पक्ष ने कोर्ट में पोषणीय नहीं होने की दलील देते हुए इस केस को खारिज करने की मांग की थी। वहीं मुस्लिम पक्ष हाई कोर्ट की तरफ कूच कर सकता है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद 23 मई से जिला कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। अब कोर्ट ने साफ कर दिया है कि श्रृंगार गौरी केस सुनने लायक है। अब आपके मन में ये सवाल होगा कि आगे क्या होगा। दरअसल 22 सितंबर से इस मामले की अगली सुनवाई शुरू होगी, जिसके बाद पता चल जाएगा कि कोर्ट किस तरह से इस मामले में न्याय करता है। वहीं जहां एक तरफ कोर्ट में सुनवाई और फैसला हो रहा था, वहीं दूसरी तरफ वाराणसी से लेकर लखनऊ तक अलर्ट जारी था। इस फैसले से पहले Gyanvapi मस्जिद को लेकर लखनऊ में भी अलर्ट जारी किया गया था। ड्रोन से पूरे इलाके की नजर रखी जा रही थी।
सभी जगह अलर्ट जारी किया गया है। सभी जो हमारे संवेदनशील जनपद हैं वहाँ पे लगातार अधिकारी गश्त कर रहे हैं। कोई भी अराजक तत्व या ऐसा तो उपद्रवी तत्व इन स्थितियों का फायदा न उठा पाए, इसके लिए पुख्ता व्यवस्थाएं की गई हैं। उसके लिए जगह जगह पे स्टैटिक रिजर्व लगाया गया है। हमारे जो कि फोर्स है उसके साथ राइट गियर भी है और सेक्टर स्कीम लगा के लगातार पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी भ्रमण कर रहे हैं।
यकीनन ये शुरुआत है। मामला अभी सिर्फ सुनवाई के लिए ही न्याय संगत माना गया है। जिला कोर्ट, इसके बाद हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट तक मामले की सुनवाई चलेगी, ये तय है। यानी ये लड़ाई का आगाज है। अभी तो विवाद लंबा खिंचेगा। Bureau report, news world India.